नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the mechanical educators में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Steering Geometry के बारे में। Steering Geometry के क्या इफेक्ट्स है ऑटोमोबाइल स्टीयरिंग सिस्टम में, वो भी हम आज देखेंगे। तो फर्स्ट जो जियोमेट्री आज हम देखने वाले हैं उसका नाम है टो इन और टो आउट कंडीशन। उसके बाद में हम कैम्बर एंगल के बारे में डिस्कस करेंगे और आज के वीडियो लेक्चर में हम लास्ट में डिस्कस करने वाले हैं किंग पिन इंक्लिनेशन के बारे में। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जो फर्स्ट थ्री Steering Geometry आपको दिखाई दे गई है वो उसके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो Steering Geometry है वो है टो इन और टो आउट कंडीशन के बारे में। तो हम कोई भी व्हीकल जो है वो टो आउट और टो इन कंडीशन कैसे पहचान सकते हैं, तो उसके लिए एक सिंपल स्टेप है वो आपको परफॉर्म करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड में एक आपको फिगर दिख रही है, toe in means is equal to Y minus X. तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ कि वाई की क्या वैल्यू है और एक्स की क्या वैल्यू है। तो यहाँ पर आपको देख सकता है कि जो मैंने यहाँ पर फ्रंट व्हील दर्शाया है, तो फ्रंट व्हील में जो ये फ्रंट पोर्शन है, यानी कि जो फ्रंट टू पॉइंट्स है, यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फ्रंट टू पॉइंट्स है, पॉइंट नंबर ए और बी, उसके बीच में जो डिस्टेंस है उसे हम एक्स कहेंगे। यहाँ पर वाई की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए भी एक सिंपल स्टेप है कि जो फ्रंट के व्हील्स है उसमें जो रियर पार्ट होता है उसके बीच में जो डिस्टेंस है उसे हम वाई कहेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी जब भी आप टो इन की कंडीशन मेजर करना चाहते हो तो y minus x अगर आप करेंगे तो अगर उसकी वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो आएगी तो आपका व्हील जो है वो टो इन कंडीशन में है, अगर ऐसा हम कह सकते हैं। परंतु अगर टो आउट कंडीशन में हुआ तो उसे हम कैसे मालूम करेंगे? तो टो आउट कंडीशन के लिए हमें क्या करना होगा कि फिर से y minus x ही कैलकुलेट करना होगा। उसमें भी जो मेथड है x और y को कैलकुलेट करने की वो सिंपल है कि जो फ्रंट पॉइंट्स है फ्रंट व्हील के उसको हम x कहेंगे, उसके डिस्टेंस को हम x कहेंगे, और जो रियर डिस्टेंस है किन किन बीच में कि जो रियर पॉइंट्स है फ्रंट व्हील के उसको हम y की ओर दर्शाएंगे। तो और यहाँ पर अब जब हम सब्सट्रैक्शन लेंगे y minus x का, अगर ये लेस देन ज़ीरो आता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि y की जो वैल्यू है वो x से कम होने की वजह से यहाँ पर वो लेस देन ज़ीरो आएगा। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे कि y minus x की वैल्यू लेस देन ज़ीरो आती है तो उसे हम टो आउट कंडीशन कहेंगे। अगर हम टो इन और टो आउट को सरल भाषा में समझना चाहें तो यहाँ पर आप थियरी पढ़ लेते हैं। Toe in is the amount by which front of the front wheels are set closer and toe out is the amount by which rear of the front wheels are set to closer. यहाँ पर आपको ये जो सेंटेंस है वो समझा देता हूँ कि जो फ्रंट टायर का जो फ्रंट पार्ट है वो कितना नज़दीक है, अगर वो कंडीशन हमें मिलती है तो उसे हम टो इन कहेंगे, और जो टो आउट कंडीशन है वो कैसे कहेगा कि रियर पार्ट जो है फ्रंट व्हील का वो कितना नज़दीक है एक दूसरे के मुकाबले, तो उसे हम टो आउट की कंडीशन कहेंगे। अगर सर y minus x की वैल्यू अगर ज़ीरो हो जाती है तो उसे हम क्या कहेंगे, तो उसे हम कहेंगे नेदर बिन टो आउट और नॉर टो इन। यानी कि जो y minus x की वैल्यू ज़ीरो आती है तो वो जो व्हील्स है फ्रंट व्हील्स तो वो टो इन में भी नहीं है और टो आउट कंडीशन में भी नहीं है। यहाँ पर अब हम सेकंड पॉइंट की ओर आगे बढ़ते हैं। इनकरेक्ट टो इन और toe out condition cause slippage and rubbing and premature tyre wear on either side of wheel tread segment. यानी कि अगर हम बात करें कि टो आउट कंडीशन और टो इन कंडीशन के बारे में, जब भी वो इनकरेक्ट कंडीशन में होती है, यानी कि जो मैन्युफैक्चरर्स की गाइडलाइन दी गई है उसके अकॉर्डिंग नहीं होती है, तो उसके साइड इफेक्ट्स क्या है। तो यहाँ पर जो है वो एक तो टायर आपका स्लिपेज करेगा, उसके बाद में रबिंग कंडीशन भी करेगा, और उसके बाद में क्या होगा कि जो टायर की जो लाइफ है, जो आपको दी गई है लाइफ, उसके पहले ही है जो टायर वो घिस जाएगा आपका। तो यहाँ पर जो प्री मैच्योर टायर वियर है वो हमें देखने को मिलता है जब भी इनकरेक्ट टो इन और टो आउट कंडीशन देखने को हमें मिलेगी। यहाँ पर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, higher toe in would result in a decrease in over steering and increase in directional stability at higher speed. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर टो इन कंडीशन की जो मात्रा है वो ज़्यादा होती है कोई भी ऑटोमोबाइल स्टीयरिंग सिस्टम में, यानी कि टो इन की वैल्यू अगर ज़्यादा होती है तो क्या होगा कि जो ओवर स्टीयरिंग जो है वो हम आगे पढ़ने वाले हैं, तो उसमें जो है वो आपको डिक्रीमेंट दिखाई देगा, और जो डायरेक्शनल स्टेबिलिटी है एट हायर स्पीड वो अभी यहाँ पर ऑटोमोबाइल व्हीकल की इंक्रीज होने वाली है। तो यहाँ पर हायर टो इन है उसके कुछ साइड इफेक्ट्स है वो भी हमें दिखाए गए हैं। उसके बाद में जो टो आउट के मीन्स के हायर टो आउट है उसके क्या इफेक्ट्स है, तो higher toe out would result in reduced in under steering and ease of steering during cornering. यानी कि जब आप कॉर्नरिंग करते हैं, यानी कि जब आप टर्न लेते हैं कोई भी ऑटोमोबाइल व्हीकल में, तो उसका जो एफर्ट है उसमें डिक्रीमेंट लाया जाएगा, और जो अंडर स्टीयरिंग की इफेक्ट है उसमें भी हमें डिक्रीमेंट देखने को मिलेगा जब भी हम हायर टो आउट कंडीशन का यूज़ करते हैं। और उसके बाद में हम देखेंगे लास्ट पॉइंट टो इन और टो आउट में, तो उसमें कहा गया है in modern ABS cars toe in is provided about three mm। यानी कि जो अभी भी मॉडर्न कार आ रही है वो एबीएस यानी कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आ रही है, उसमें जनरली टो इन प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि टो इन प्रोवाइड करने से क्या होगा कि एक तो ओवर स्टीयरिंग का जो खतरा है वो कम हो जाएगा, और उसके बाद में जो डायरेक्शनल स्टेबिलिटी है एट हायर स्पीड वो हमारी इंक्रीज हो जाएगी। और जनरली जो टो इन है वो कितना दिया जाता है थ्री एम एम, यानी कि ये जो थ्री एम एम बताया गया है वो वाई माइनस एक्स की वैल्यू आपको बताई गई है। तो उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं एक और Steering Geometry के बारे में, उसका नाम है कैम्बर, और उसे हम व्हील रेक के नाम से भी जान सकते हैं।
तो यहाँ पर अगर आपको मैं सरल भाषा में कैम्बर यानी कि व्हील रेक का थोड़ा सा अगर मैं समझा दूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में जो फिगर दी गई है वो आपको फर्स्ट समझनी पड़ेगी, तो ये आपके लिए थोड़ी सी आसान कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जब भी हम Steering Geometry के ये पूरे लेक्चर में हम बात करने वाले हैं तो उसमें हम लेफ्ट फ्रंट व्हील के बारे में ही बात करेंगे। तो आपको एक माइंड में होना चाहिए कि हम लेफ्ट फ्रंट व्हील जो है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर जो आपको नीचे जो है वो रोड की सरफेस दिखाई गई है, उसके ऊपर जो है वो लेफ्ट फ्रंट व्हील जो है वो पड़ा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टायर के बीच में से हम एक लाइन पास करेंगे, उसे हम टायर सेंटर लाइन कहेंगे। यहाँ पर ये देख सकते हैं कि ये जो है वो टायर का सेंटर है, तो उसमें से हम एक वर्टिकल लाइन यानी कि जो सेंटर में से पसार होती हुई लाइन है उसे हम पसार करेंगे, तो उसे हम टायर सेंटर लाइन कहेंगे। उसके बाद में क्या करेंगे कि टायर के सेंटर में से ही पसार होती हुई एक वर्टिकल लाइन जो है वो हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे, यानी कि दो हमें एक्सिस मिलेगी, एक तो वर्टिकल एक्सिस यानी कि हम उसे वर्टिकल लाइन भी कह सकते हैं, और टायर सेंटर लाइन जो कि टायर के सेंटर में से पसार होगी, यानी कि टायर के जो है वो दो इक्वल पार्ट्स करेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो टायर सेंटर लाइन है वो टायर के दो इक्वल पार्ट करेगी। तो अभी कैम्बर किसे कहा जाएगा? Camber is the angle between vertical axis which is passing from the centre of wheel and tyre centre line, यानी कि जो टायर का जो सेंटर लाइन है और वर्टिकल एक्सिस है उसके बीच में अगर हम एंगल लेते हैं तो उसे हमें कैम्बर कहना होगा, यानी कि वो जो Geometry में मिलेगी वो कैम्बर कहलाएगी। उसके बाद में अगर राइट हैंड साइड की भी फिगर देखें तो उसमें आप देख सकते हैं कि उसमें भी लेफ्ट फ्रंट व्हील सेम तरह से लिया गया है, परंतु यहाँ पर थोड़ी सी जो Geometry है वो डिफरेंट हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि वर्टिकल एक्सिस और टायर सेंटर लाइन में से पसार होती हुई यहाँ पर जो एंगल है उसे हम नेगेटिव कैम्बर कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका माइंड में थोड़ा सा क्लिक हो जाना चाहिए कि पॉजिटिव कैम्बर अब क्यों कहा गया है इसे और नेगेटिव कैम्बर क्यों कहा गया है। तो दोस्तों आपको ये कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर जो दिया गया कैम्बर है वो पॉजिटिव है और यहाँ पर जो दिया गया कैम्बर जो है वो नेगेटिव है? तो उसके लिए भी एक शॉर्टकट मेथड है, तो वो आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर पॉजिटिव कैम्बर और नेगेटिव कैम्बर को आइडेंटिफाई करने के लिए हमें क्या करना होगा कि जो टायर सेंटर लाइन का जो अपर पोर्शन है, दोनों में हम अपर पोर्शन दिखा देते हैं, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में ये जो है वो अपर पोर्शन है। अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में बताऊँ कि टायर सेंटर लाइन का जो अपर पोर्शन है वो अगर कार की बॉडी से दूर तरफ है, यानी कि आउटवर्ड डायरेक्शन में है, यहाँ पर आप अगर कार की बॉडी की बात करें तो कार की बॉडी जनरली वर्टिकल एक्सिस के तौर पे ले सकते हैं, तो अगर वो कार की बॉडी से दूर है यानी कि आउटवर्ड डायरेक्शन में है तो उसे हम पॉजिटिव कैम्बर के तौर पे जानेंगे। और अगर वो इनवर्ड डायरेक्शन में, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है वो लेफ्ट फ्रंट व्हील की बात कर रहे हैं, तो लेफ्ट फ्रंट व्हील का ये जो अपर पोर्शन है वो कार की बॉडी की इनर डायरेक्शन यानी कि इनवर्ड डायरेक्शन की ओर है, तो कार की बॉडी की अंदर की ओर जो होता है तो उसे हम नेगेटिव कैम्बर के तौर पर जानेंगे। दोनों का एंगल सेम ही है, it is the angle between vertical axis and tyre centre line. परंतु यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कैम्बर है वो कैसे आपको मालूम चलेगा। कैम्बर तभी भी मालूम चलेगा कि जब आप कोई भी व्हीकल का फ्रंट व्हील उसे फ्रंट साइड से देखेंगे तभी। यहाँ पर जो हमने टो आउट और टो कंडीशन की बात की थी तो वो कैसे पता चलेगा कि जब भी आप कोई ऑटोमोबाइल व्हीकल के फ्रंट व्हील्स जो है वो अगर आप टॉप व्यू से देखेंगे तो हमें टो इन और टो आउट Steering Geometry के बारे में पता चलेगा। और जब भी हम व्हीकल्स के जो फ्रंट व्हील्स है उसे हम फ्रंट साइड से देखेंगे तभी हमें कैम्बर का पता चलेगा। तो आइए थोड़ी सी थियरी है वो भी रिकॉल कर लेते हैं। Camber can be defined as the tilt of the car wheel from the vertical axis when viewed from the front side of car. यानी कि जो एक प्रकार का कैम्बर जो है वो एक टिल्ट है कार की जो बॉडी है उसके रिगार्डिंग और वर्टिकल एक्सिस के रिस्पेक्ट में, तो उसे हम उसे जो है वो फ्रंट साइड से देखना पड़ेगा। सेकंड पॉइंट रीड करते हैं, if car wheel is tilted outward then it is called as a positive camber and car wheel is tilted inward then it is called as a negative camber. यहाँ पर जैसे मैंने आपको समझाया कि अगर कार का जो व्हील है वो आउटवर्ड डायरेक्शन में टिल्ट हुआ आपको मालूम पड़ता है तो उसे पॉजिटिव कैम्बर कहा जाएगा, और जो कार का व्हील जो है वो इनवर्ड की ओर यानी कि इनवर्ड डायरेक्शन में टिल्ट हुआ आपको दिखाई देगा तो उसे हम नेगेटिव कैम्बर के तौर पर जानेंगे। यहाँ पर लास्ट पॉइंट जो है वो भी रीड कर लेते हैं। Properly adjusted wheel have positive camber because when the vehicle is loaded and wheels rolling along the ground, wheel tend to bring the wheel in the near about vertical position. ये जो पॉइंट है वो आपको नेक्स्ट स्लाइड में मैं समझाऊंगा कि यहाँ पर जो है वो फिगर के द्वारा आप इजीली आपको ये पॉइंट समझाया जाएगा। तो अभी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड में जैसे हमने बात की थी कि पॉजिटिव कैम्बर और नेगेटिव कैम्बर, हमारे पास दो कैम्बर की सिचुएशंस है, तो उसमें से कौन सा कैम्बर जो है वो ठीक रहेगा कोई भी ऑटोमोबाइल व्हीकल में और उसके क्या क्या इफेक्ट्स है स्टीयरिंग में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लेफ्ट हैंड साइड का जो पार्ट है उसमें हमने पॉजिटिव कैम्बर दर्शाया है और जो राइट हैंड साइड का पार्ट है उसमें हमने नेगेटिव कैम्बर दर्शाया है। तो उसमें आप देख सकते हैं फर्स्ट जो ये इसके पहले का जो स्लाइड था उसमें जो थर्ड पॉइंट था वो आपको समझा देता हूँ कि यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर अगर हम ट्रैक्टर की बात करें, एग्रीकल्चरल व्हीकल यहाँ आपको दर्शाया गया है, तो उसमें देख सकते हैं कि थोड़ा सा जो व्हील है वो आउटवर्ड डायरेक्शन में टिल्ट हुआ आपको मालूम पड़ता है। तो यहाँ पर ये जो है वो पॉजिटिव कैम्बर की श्रेणी में आएगा। यानी कि जब भी आप इस व्हीकल पर लोड अप्लाई करेंगे, यानी कि जो लोडेड कंडीशन में होगा ये ये व्हीकल, तो आप देख सकते हैं कि जो लोड है वो डब्ल्यू इस डायरेक्शन में निचले की डायरेक्शन में लगेगा। और उसके रिगार्डिंग क्या होगा कि यहाँ पर जो एक्सल्स है उसके साथ जुड़े हुए रिजिड एक्सल्स है उसमें क्या होगा कि यहाँ पर एक प्रकार का फोर्स कपल जनरेट होगा कि यहाँ पर ये जो डब्ल्यू है उसको सपोर्ट करने के लिए टायर्स के टायर्स जो है वो रोड के सरफेस पर रिएक्शन, यानी कि जो रोड की सरफेस है वो रिएक्शन प्रोड्यूस करेगी टायर्स के अगेन। तो यहाँ पर ये जो रिएक्शन है वो वहाँ पर यहाँ पर ट्रांसफर होगा, यहाँ पर जो है वो हमें रिएक्शन देखने को मिलेगा आर। और इसके रिगार्डिंग क्या होगा कि यहाँ पर ये जो डब्ल्यू आया है और यहाँ पर ये दोनों आर जो है उसके रिगार्डिंग क्या होगा कि यहाँ पर ये जो व्हील है वो टिल्टेड कंडीशन में न रहते हुए अभी वर्टिकल कंडीशन में आ जाएंगे। तो ऐसे जो है वो पॉजिटिव कैम्बर की यहाँ पर जो जो इफेक्ट है वो आपको देखने को मिलती है कि जनरली कोई भी ऑटोमोबाइल व्हीकल में थोड़ा सा पॉजिटिव कैम्बर दिखाई दे पड़ता है, क्योंकि जब भी ये व्हीकल लोडेड कंडीशन में होगा तो जैसे मैंने आपको बताया कि फोर्स कपल के अकॉर्डिंग आपके जो व्हील है वो टिल्ट न रहते हुए थोड़े से वर्टिकल कंडीशन में आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नेगेटिव कैम्बर में जो है ऐसा कुछ नहीं हो पाता है। नेगेटिव कैम्बर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो कार की बॉडी है उसकी तरफ यानी कि इनवर्ड डायरेक्शन में टिल्ट हुआ हुआ आपको व्हील दिखाई दे पड़ता है। तो यहाँ पर ये जो केस है वो आपका नेगेटिव कैम्बर का है। तो अभी थोड़ा सा जान लेते हैं कि पॉजिटिव कैम्बर की क्या इफेक्ट है और नेगेटिव कैम्बर की क्या इफेक्ट है। तो पॉजिटिव कैम्बर की जो फर्स्ट इफेक्ट हम देख लेते हैं, the positive camber aids the steering wheel returns after completing turn and also increase the straight ahead stability. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पॉजिटिव कैम्बर कोई भी ऑटोमोबाइल व्हीकल में होगा तो वो क्या करेगा कि स्ट्रेट अहेड रिकवरी है कोई भी स्टीयरिंग व्हील की आफ्टर टेकिंग द टर्न, तो उसमें इंक्रीज करेगा। और यहाँ पर जो स्ट्रेट डायरेक्शनल स्टेबिलिटी है, यहाँ पर जब आप स्ट्रेट रोड पर जो है वो मूव करते हैं तो उसमें भी इजाफा करेगा। उसके बाद में हम सेकंड पॉइंट की ओर आगे बढ़ते हैं। Positive camber will tend to wheel toe out in condition and due to that the wheel will wear in the more outer side. यानी कि यहाँ पर अगर ये आपको पॉइंट जो है वो सिंप्लीफाई कर दूँ थोड़ा सा, तो आप देख सकते हैं कि जब भी कोई भी व्हील टो आउट कंडीशन में होता है तो क्या होगा कि टो आउट कंडीशन में होने के कारण यहाँ पर ये देखिए, अगर टो आउट कंडीशन में यहाँ पर ये जो व्हील है तो पूरा का पूरा जो मेन लोड है वो यहाँ पर आउटर सरफेस की ओर आपको ट्रांसमिट होता हुआ दिखेगा। यानी कि जो इंजन का पावर है, यानी कि जो ट्रैक्शन पावर है वो आपका बाहर की ओर आपको ट्रांसमिट होता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर जो है वो टायर की आउटर सरफेस है वो जो है वो ज़्यादा आपको घिसी हुई मालूम पड़ेगी। उसके बाद में अगर हम नेगेटिव कैम्बर की ओर आगे बढ़े तो यहाँ पर जो है वो negative camber restricts the tendency of wheel to slip side away during the cornering of vehicle, however also increases the steering effort. यानी कि जब भी कोई भी ऑटोमोबाइल व्हीकल में आप नेगेटिव कैम्बर दिया जाता है तो उसकी जो स्टीयरिंग एफर्ट है वो भी इंक्रीज हो जाती है। और उसके साथ साथ क्या होगा कि जब आप कोई भी व्हीकल कॉर्नर करते हैं तो उसके रिगार्डिंग जो कॉर्नरिंग इफेक्ट यानी कि जो कॉर्नरिंग फोर्स लगता है उसके उसके कारण जो आपके व्हील्स जनरली स्लिप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो उसमें जो है वो, वो डिक्रीमेंट लाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं negative camber will tend to wheel in toe in condition. यानी कि जब भी आप नेगेटिव कैम्बर दिया जाएगा तो जनरली जो व्हील्स है वो टो इन कंडीशन में आने की कोशिश करेंगे। तो उसके कारण क्या होगा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम टायर की जो लोड प्रोफाइल यानी कि जो लोड डिस्ट्रीब्यूशन जो देखें तो यहाँ पर जो इनर साइड है, यहाँ पर ये जो इनर साइड है उस पर जो है वो ट्रैक्शन फोर्स यानी कि ट्रैक्शन पावर जो है वो ट्रांसमिट होगा। तो वहाँ पर क्या होगा कि जो इनर साइड है कोई भी व्हील की वो यहाँ पर हमें ज़्यादा वियर आउट देखने को मिलेगी।
तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैम्बर किसे कहा जाता है। उसे हम व्हील रेक के तौर पे भी जान सकते हैं और पॉजिटिव कैम्बर और नेगेटिव कैम्बर के ऑटोमोबाइल स्टीयरिंग सिस्टम में कौन कौन से इफेक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है हमारा किंग पिन इंक्लिनेशन, और उसे हम स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन के तौर पे भी जान सकते हैं। दोनों में थोड़ा सा ही डिफरेंट है, वो आगे देख लेंगे हम। तो फर्स्ट हम देखेंगे किंग पिन इंक्लिनेशन के बारे में। तो फर्स्ट किंग पिन इंक्लिनेशन आपको समझने के लिए क्या करना होगा कि आप आ, हमारा जो एग्जांपल हमने सेट किया हुआ है कि हम लेफ्ट फ्रंट व्हील लेंगे, उसके रिगार्डिंग ही हम देखेंगे। तो उसमें आपको तीन एक्सिस यहाँ पर थोड़ी सी लेनी होगी। तो तीन एक्सिस में जो फर्स्ट दो एक्सिस है वो तो सिमिलर ही है। फर्स्ट जो एक्सिस है वो मैंने आपको समझा दी कि टायर सेंटर लाइन, दूसरी जो एक्सिस है वो है वर्टिकल एक्सिस, और यहाँ पर एक तीसरी एक्सिस आएगी कि यहाँ पर जब भी हम रिजिड एक्सल सस्पेंशन की बात करेंगे तो उसमें किंग पिन आएगी। आपको जो है वो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया था Conventional Steering में। तो यहाँ पर जब भी हम किंग पिन में से पास होती हुई एक एक्सिस लेंगे, ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर एक जो किंग पिन है उसमें से पास होती हुई एक एक्सिस यहाँ पर हमने ड्रॉ कर दी है, तो उसे हम किंग पिन एक्सिस के नाम से भी जानेंगे। तो यहाँ पर जो किंग पिन इंक्लिनेशन है वो कौन सी कौन सी एक्सिस के बीच में एंगल है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किंग पिन इंक्लिनेशन जो है वो किंग पिन एक्सिस और जो वर्टिकल एक्सिस है उसके बीच में जो एंगल है उसे हम किंग पिन इंक्लिनेशन के बारे में जानेंगे। और जो किंग पिन इंक्लिनेशन की जनरली वैल्यू दी जाती है वो है सिक्स डिग्रीज टू एट डिग्रीज, यानी कि जो किंग पिन इंक्लिनेशन जो कोई भी अगर ऑटोमोबाइल व्हीकल में दिया जाता है तो वो सिक्स डिग्री टू एट डिग्री के बीच में होगा। तो दोस्तों ये आपको याद रखना है कि जनरली किंग पिन की जो वैल्यू है वो कितनी होती है, सिक्स डिग्रीज टू एट डिग्री. तो अगर आपको किंग पिन इंक्लिनेशन समझ में आ गया है तो स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन आपके लिए कोई भी डिफिकल्ट बात नहीं होगी कि उसमें भी सिमिलर फंडामेंटल है, परंतु थोड़ा सा जो है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा फिनोमिना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एज ऑलवेज हमने यहाँ पर जो तीन एक्सिस की बात की थी या फिर तीन लाइंस की बात की थी, तो फर्स्ट जो है वो है टायर सेंटर लाइन, दूसरी जो है वो है वर्टिकल एक्सिस और तीसरी जो है वो स्टीयरिंग एक्सिस। तो, तो स्टीयरिंग एक्सिस किसे कहा जाएगा? स्टीयरिंग एक्सिस जो है वो जनरली इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में किंग पिन ना होते हुए हमें किसका तो क्या बॉल सॉकेट जॉइंट का यूज़ करना पड़ता है। बॉल सॉकेट जॉइंट जो है अगर उसमें से पास होते हुए हम कोई भी एक्सिस ले लें तो उसे हम स्टीयरिंग एक्सिस कहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो बॉल सॉकेट जॉइंट्स है उसमें से पास होती हुई ये जो एक्सिस है उसे हम स्टीयरिंग एक्सिस के तौर पे जानेंगे। तो यहाँ पर अब स्टीयरिंग एक्सिस और वर्टिकल एक्सिस के बीच में जो एंगल जनरेट होगा उसे हम स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन के तौर पे जानेंगे। और जनरली स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन की भी वैल्यू सिमिलर होती है किंग पिन इंक्लिनेशन जितनी ही, यानी कि सिक्स डिग्रीज टू एट डिग्री जितनी रखी जाती है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि किंग पिन इंक्लिनेशन कैसे कहा जाता है और स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन किसे कहा जाता है। तो उसके बाद में थोड़ी सी थियरी है उसके रिगार्डिंग भी चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट जो है वो kingpin inclination is the angle between the vertical line passing through the wheel And the centre of the king pin और the steering axle from the front view of the vehicle. यानी कि जो व्यू आपको रखना है वो है फ्रंट व्यू, यानी कि आपको जो व्हील है वो फ्रंट से दिखना चाहिए। और जैसे हमने बात की कि वर्टिकल लाइन और जो किंग पिन एक्सिस है उसके बीच में जो एंगल जनरेट होता है उसे हम किंग पिन इंक्लिनेशन के तौर पे जानेंगे। यहाँ पर सेकंड पॉइंट रीड करते हैं, some modern design replace the king pin by ball socket joints. In such a case steering axis inclination is known as the steering axis. An angle between steering axis passing from the ball socket joint and the vertical axis passing through the wheel. यहाँ पर जो मॉडर्न मैन्युफैक्चरर्स क्या करते हैं कि किंग पिन की जगह पर यहाँ पर बॉल सॉकेट जॉइंट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो बॉल सॉकेट जॉइंट में से पसार होती हुई जो एक्सिस है उसे हम स्टीयरिंग एक्सिस कहेंगे, और स्टीयरिंग एक्सिस और वर्टिकल एक्सिस के बीच में जो एंगल क्रिएट होता है उसे हम स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन कहेंगे। उसका शॉर्ट फॉर्म है एस ए आई। उसके बाद में जो थर्ड पॉइंट रीड करते हैं कि यहाँ पर किंग पिन इंक्लिनेशन और स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन के बारे में हमने पढ़ तो लिया, पर उसकी क्या इफेक्ट्स है वो अगर हमें जाननी हो तो वो क्या होगी, तो उसे हम देख लेते हैं कि प्रोवाइड ग्रेटर डायरेक्शनल स्टेबिलिटी। यहाँ पर अगर किसी भी ऑटोमोबाइल व्हीकल में किंग पिन इंक्लिनेशन और steering axis inclination six degrees to eight degrees के बीच में होगा तो हमें ग्रेटर डायरेक्शनल स्टेबिलिटी यानी कि जो हमारी डायरेक्शनल स्टेबिलिटी होगी ऑटोमोबाइल व्हीकल की वो इंक्रीज हो जाएगी। उसके बाद में tending to return the wheel in the straight ahead position after steering is done, यानी कि स्टीयरिंग की जो स्ट्रेट अहेड पोजीशन जो है वो रिगेन करने की जो कैपेसिटी है वो भी इंक्रीज हो जाएगी, यानी कि जल्दी से जो है वो हमारा स्टीयरिंग व्हील अपनी इनिशियल पोजीशन पर आ जाएगा। उसके बाद में हम देखेंगे reduce the steering effort in stationary position of wheel, यानी कि जब भी कोई व्हीकल स्टेशनरी पोजीशन में होगा तभी जो स्टीयरिंग करना होगा आपको, तो जो स्टीयरिंग एफर्ट है स्टेशनरी पोजीशन में वो अभी रिड्यूस होगा आपको दिखाई देगा। उसके बाद में हम बात करेंगे रिड्यूस दी टायर वियर, यानी कि जो टायर का वियर है उसमें भी हमें डिक्रीमेंट देखने को मिलता है। और अगर लास्ट पॉइंट की बात करें, S A I must be equal on both side, otherwise vehicle will tend to pull on the side having the greater angle. यानी कि अगर यहाँ पर हम बात करें कि अगर हमने लेफ्ट व्हील और राइट व्हील में, अब यहाँ पर हम बात करते हैं लेफ्ट व्हील और राइट व्हील के बारे में कि ये जो पॉइंट है वो क्या कहना चाहता है कि लेफ्ट व्हील जो है और राइट व्हील यहाँ पर आपको दर्शाऊंगा। अगर लेफ्ट व्हील में जो है वो सिक्स डिग्री का स्टीयरिंग एक्सिस एंगल है और राइट व्हील में जो है वो एट डिग्री का स्टीयरिंग एक्सिस एंगल है, तो क्या होगा कि जब भी दोनों व्हील में यानी कि फ्रंट व्हील में ही दोनों व्हील में स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन डिफरेंट है तो क्या होगा, तो यहाँ पर जो कार है वो अपनी तरफ से यानी कि ऑटोमेटिकली जिसकी ओर ज़्यादा स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन है उसकी ओर मूव करने की, यानी कि आप देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड ये जो एरो है उस डायरेक्शन में पुल यानी कि जो आपको खिंचाव देखने को मिलेगा कार का अपने आप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो कंडीशन है वो हार्मफुल है क्योंकि आपको मेंटेन करना होगा कि दोनों तरफ जो स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन है वो सेम हो।
वरना क्या होगा कि जिसकी ओर ज़्यादा स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन एंगल होगा उसकी ओर कार जो है वो मूव करने की, यानी कि अगर लेफ्ट व्हील में जो है वो एस ए आई की वैल्यू ज़्यादा हुई तो लेफ्ट हैंड साइड को आपकी कार जो है वो मूव करेगी, और राइट हैंड साइड की ओर जो स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन की वैल्यू ज़्यादा है तो राइट की ओर मूव करेगी। तो दोस्तों आई होप कि आज के इस वीडियो लेक्चर में जो हमने डिस्कस किया, फर्स्ट डिस्कशन किया था टो इन और टो आउट के बारे में, सेकंडली हमने डिस्कस किया था कैम्बर में जिसमें हमने सीखा पॉजिटिव कैम्बर और नेगेटिव कैम्बर के बारे में, और थर्ड और लास्ट हमने सीखा किंग पिन इंक्लिनेशन और स्टीयरिंग एक्सिस इंक्लिनेशन के बारे में। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा और आपने कुछ इन्फॉर्मेशन गेन की होगी। तो ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बाजू में दिया गया नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर सकते हैं कि जब भी कोई न्यू वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड होगी तो आपको डायरेक्टली नोटिफाई किया जाएगा। और दोस्तों ज़्यादा अपडेट पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, तो उस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली उसमें ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये आपको वीडियो पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो ज़रूर से लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन है वो गेन हो सके। और thank you, thank you very much for watching this video.